हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर उमाशंकर सिंह, मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज हम आपको कैलकुलस का ट्रीटमेंट बताऊंगा। यानी जो कैलकुलस का है तो किडनी स्टोन होता है, तो किडनी स्टोन के लिए कौन सी होम्योपैथिक दवाएं यूज करते हैं उसको मैं आपको विस्तार से बताऊंगा। अक्सर करके देखा जाता है कि लोगों की किडनी में पथरी बन जाया करती है, लेकिन इसको बताने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊं वो आपको आसानी से मिल जाए। तो जो कैलकुलस होता है, ये देखिए किडनी में जो कैलकुलस बना हुआ है, इसी तरह का अक्सर करके देखा जाता है कि लोगों को पथरी हो जाया करती है। ये जो पथरी होती है, कभी-कभी देखा जाता है कि बालू के चूर्ण जैसे, यानी कि छोटे-छोटे जो बालू के कण होते हैं उस तरह के भी पेशाब में आते रहते हैं, तो आपको समझ जाना चाहिए कि पथरी बन रही है। उसके साथ-साथ इसमें कभी-कभी रेडनेस भी होती है, यानी जो आपका यूरिन होता है, यूरिन पास होता है, उसमें भी रेडनेस होती है। इसके पहले वाली वीडियो में मैंने आपको सिम्टम के बारे में और इसके साथ-साथ किडनी कितने प्रकार की होती, किडनी में पथरी कितने प्रकार की होती है, उसको मैंने विस्तार से बताया हुआ है, तो उसको आप जाकर आसानी से देख सकते हैं। इसके लिए मैं आप आज आपको मैं केवल ट्रीटमेंट बताऊंगा। तो इसमें सबसे पहले मेडिसिन जो बेस्ट होती है बर्बेरिस वुल्गेरिस करके आती है और उसका मदर टिंचर यूज करते हैं, जो कि बहुत फ़ायदेमंद होता है। बर्बेरिस वुल्गेरिस का मदर टिंचर को 10 बूंद सुबह दोपहर शाम, यानी कि सुबह 10 बूंद, सुबह के बाद दोपहर में 10 बूंद, फिर शाम को 10 बूंद लेना होता है, जो बहुत अच्छा रिस्पांस देती है। लेकिन अगर दर्द हो रहा हो तो आपको दो-दो घंटे पर भी लेना चाहिए। जब दर्द बंद हो जाए तो आपको सुबह दोपहर शाम 3 टाइम कर लेना है। इसके बाद आती है लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम जो मेडिसिन होती है इसको 30 पावर में लेनी होती है और इसको सुबह शाम 2 टाइम लेना होता है। लेकिन ध्यान रहे कि इसमें जो पथरी होती है राइट साइड में बनी हुई होनी चाहिए, यानी कि जो राइट आपकी किडनी होती है अगर उसमें बनी हुई है पथरी तभी आपको लाइको लेना होगा, जो कि तभी काम करेगी। इसके बाद एक मेडिसिन आती है हाइड्रेंजिया। हाइड्रेंजिया का भी मैंने आपको वीडियो बना रखा है, उसको भी जाके देख सकते हैं। लेकिन जो हाइड्रेंजिया का मदर टिंचर यानी क्यू फार्म है, इसको आपको लेफ्ट साइड के लिए यूज करना है, यानी कि जब लेफ्ट साइड किडनी या फिर कहें तो यूरेटर में मेन रूप से ये जो हाइड्रेंजिया है यूरेटर की पथरी के लिए बेहतर साबित होती है। यानी कि जो पेशाब की ऊपर यूरेटर होता है जो आपको किडनी से यूरिनरी ब्लैडर को जोड़ता है, उसके बीच में कहीं अगर पथरी फंसी हुई है तो उसके लिए हाइड्रेंजिया बेस्ट मेडिसिन होती है। लेकिन ध्यान रहे कि ये लेफ्ट साइड के लिए ही होती है, ना कि राइट साइड के लिए।
तो इसको आपको 10 बूंद सुबह में, 10 बूंद दोपहर में और फिर 10 बूंद शाम को लेना होता है। इसके बाद आती है कैंथेरिस। साथियों, कैंथेरिस और एक दवा है सारसापरिल्ला। सारसापरिल्ला, इन दोनों दवाओं को लिया जाता है किडनी स्टोन में। ये किसी साइड बनी हुई है, अगर दर्द हो रहा हो तो इन मेडिसिनों को सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम लेना होता है। वैसे भी आपको तीनों टाइम इसको यूज करना है, लेकिन अगर आपको दर्द ज़्यादा हो रहा हो तो इसी के साथ साथ बायोकेमिक मेडिसिन एक आती है जिसका नाम है मैगफास। मैगफास को सिक्स एक्स पावर में चार कैप्सूल कहें तो चार टैबलेट, यानी कि छोटी छोटी टैबलेट आती है, उसको आपको चार टैबलेट सुबह में, दोपहर में, शाम को तीनों टाइम लेना होता है। लेकिन अगर ज़्यादा दर्द हो रहा हो तो उस कंडीशन में आपको एक एक घंटे पर या फिर डेढ़ डेढ़ घंटे पे रिपीट करना होता है। अगर दर्द शांत हो जाए तो आप इस दवा को सुबह दोपहर शाम कर सकते हैं। इसके बाद आता है आपका कैल काकुलस इंडिकस। साथियों, जो काकुलस इंडिकस होता है ये भी बहुत अच्छा काम करता है, इसको भी आपको यूज करना चाहिए, जो कि बहुत बेहतर साबित होता है। इसको आप 30 पोटेंसी में भी ले सकते हैं और फिर उसके बाद 200 पावर में भी कर सकते हैं। एक दवा मैं आपको बता दूं जाते जाते लास्ट में, एक दवा आती है परेरिया बरेवा। परेरिया बरेवा जो होता है ये 30 पावर में लेना होता है, आपको 30 पावर में लेना होता है। लेकिन ये कमाल की मेडिसिन है। कमाल की मेडिसिन इसलिए है कि अगर असहनीय दर्द हो रहा हो, यानी कि बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा हो आपको, तो आपको लेना चाहिए। किसी को भी अगर दर्द ज़्यादा हो, इतना ज़्यादा दर्द हो कि वो लेटने लगे, यानी कि जैसे लोग ज़मीन पे लेटने लगते हैं एक तरफ से दूसरे तरफ, ज़्यादा लोट लोट के दूर तक इधर उधर चले जाते हैं कि इतना ज़्यादा दर्द होता है कि लेटने लगते हैं, तो उस कंडीशन के लिए आपको साथियों ये परेरिया जो ब्रेवा है इसको बहुत बेहतर साबित करके देखा गया है, करते हुए देखा गया है, यानी कि मैंने खुद दिया है, जिस जो कि बहुत अच्छा रिस्पांस देती है। तो ये जो दवा होती है इसको हर होम्योपैथिक शॉप पे मिलनी चाहिए, जिससे कि आपको अगर दिक्कत हो, ऐसी पथरी की दर्द हो, तो आप इस दवा को यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि आपको बेहतर फ़ायदा होगा।